सब्सक्राइब करिए हमारी रश्मि व्लॉग यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन प्रेस करें हमारी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। दोस्तों, नाश्ते का टाइम होता है, हर दिन की प्रॉब्लम होती है क्योंकि सबको नया नया कुछ अलग ही खाने का मन करता है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मैगी के पकौड़े, जो कि घर में बच्चों को बहुत पसंद आते हैं और बड़ों को भी ये बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा, छोटी सी वीडियो है, फटाफट पे बनने वाली रेसिपी है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना।
के पकौड़े बनाने के लिए ये मैंने एक पाउच लिया है मैगी का और इसको हम पानी में बॉईल कर लेंगे। जैसे हम मैगी बनाते हैं ना, वैसे ही हम इसको बॉईल कर लेंगे। तो मैं मैगी को बॉईल करके तैयार करती हूँ।
यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो मैगी अच्छे से उबल चुकी है। इसके अंदर मैंने मैगी वाला जो इसके पैकेट के साथ में मसाला था वो नहीं यूज किया है। ये वाला जो मसाला मार्केट में मिलता है ना, ये वाला मैं यूज कर रही हूँ मैगी मसाला। तो ये डाल देते हैं एक पाउच। अब इसके अंदर डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ी सी बारीक कटी हुई लाल टमाटर, एक चम्मच बेसन, टेस्ट के अनुसार नमक। यहाँ पे मैं लाल मिर्ची का पाउडर नहीं डाल रही हूँ क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी से जो है वो हरी मिर्च है और मसाला, मैगी मसाला ऐड किया हुआ है। अब अच्छे से मिक्स कर लिया है। चलते हैं गैस की तरफ। तो देखिए बस इस तरह के हमें बोल, ये मैंने मैगी पकौड़ी तैयार कर लिए हैं। अब इसी बाउल में हम डालेंगे आधा चम्मच बेसन, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा पानी और डालेंगे। इसका घोल तैयार हो चुका है तो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। करने के लिए ये मैंने कलछी ली है क्योंकि मैं बहुत ही कम तेल में फ्राई करने वाली हूँ, हमें ज़्यादा तेल नहीं टिकाना है। तो एक चम्मच हम तेल लेंगे और तेल को गर्म होने के लिए रख देंगे। अब हम अपना एक बोल लेंगे, इसके अंदर इस तरह से डिप करेंगे बोल को। बस इतना ही आपको बोल को है ना डिप करना है, इसके अंदर ज़्यादा नहीं लेना है। अब आपको क्या करना है, इसका फोक की सहायता से इसको ऐसे लेना है, ठीक है। और अब तेल में इसको फ्राई कर लेना है। तो आप देख सकते हो मैंने इसको तेल में डाल दिया है। एक साइड से पक जाता है तो हम स्पून की सहायता से इसको ऐसे पलट देते हैं। तो आप देख सकते हो कितने बढ़िया से फ्राई होकर के रेडी हो जाते हैं।
बस थोड़े से तेल में। फ्राई होता है, हम इसे बाहर निकाल लेते हैं।
तो इसी तरह से हमने एक एक करके सारे पीस फ्राई कर लिए। हम देख सकते हो कितना प्यारा सा कलर आया है और एकदम स्लो फ्लेम पे अच्छे से फ्राई किया है। बहुत ही अच्छा अंदर तक के पक करके तैयार हो चुका है। तो इसी तरह से सब निकाल लिए हैं। आपको आज की हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और बनाइएगा ज़रूर, बहुत ही टेस्टी बनती है।
ये दोस्तों हमारे मैगी पकोड़े बिल्कुल से रेडी है, खाने के लिए हम इसे सर्व करते हैं। और हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखा देती हूँ। मैगी के शानदार पकौड़े टोमेटो केचप के साथ में, और सिर्फ एक चम्मच तेल से बना सकते हैं।
तो लीजिए एक पीस मैं आपको तोड़ करके दिखा देती हूँ। बच्चों को तो ये इतने पसंद आते हैं ना कि मुझे बार बार बनाना पड़ता है। एक बार बना दिया उन लोगों को तो बस अब हमें वो मैगी वाले है ना पकोड़े बना दो नाश्ते में बस, और बनते फटाफट में, ये बात खास है, फटाफट में बन जाते हैं।